हर हर महादेव, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? आज मैं आपको शारदीय नवरात्रि में माता का आगमन किस सवारी पर होगा, माता किस वाहन पर सवार होकर आएंगी, इस संबंध में आपको बताने जा रही हूँ। इस साल शारदीय नवरात्रि का प्रारंभ 15 अक्टूबर रविवार से होने वाला है। उस दिन अश्विन माह के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि होगी। पंचांग के अनुसार अश्विन शुक्ल प्रतिपदा तिथि से शारदीय नवरात्रि शुरू होती हैं और इसका समापन अश्विन शुक्ल दशमी तिथि को दुर्गा विसर्जन के साथ होगा। इस साल दुर्गा विसर्जन 24 अक्टूबर दिन मंगलवार को होगा। उस दिन विजयदशमी मनाई जाएगी। माता रानी सिंह पर सवार होती हैं, लेकिन जब वे पृथ्वी पर आती हैं तो दिन के अनुसार उनकी सवारी बदल जाती है। दिन के अनुसार ही उनके आगमन और प्रस्थान की सवारी तय होती है। इस साल शारदीय नवरात्रि पर माँ दुर्गा किस वाहन पर सवार होकर आएंगी और उनका प्रस्थान किस सवारी पर होगा। शारदीय नवरात्रि में माँ दुर्गा का आगमन हाथी पर होगा। माता रानी हाथी पर सवार होकर कैलाश से पृथ्वी लोक पर अपने मायके आएंगी। इस साल नवरात्रि रविवार के दिन शुरू हो रही है, इसलिए उनका वाहन हाथी है। जब नवरात्रि रविवार या सोमवार से प्रारंभ हो तो माता का वाहन हाथी होता है। इसी प्रकार जिस दिन माता विदा होती हैं उस दिन भी दिन के अनुसार ही उनका वाहन होता है। इस साल शारदीय नवरात्रि का समापन मंगलवार के दिन हो रहा है, इस वजह से माँ दुर्गा की विदाई मुर्गे की सवारी पर होगी। उस दिन माँ दुर्गा विदा होकर अपने ससुराल कैलाश जाएंगी। जब नवरात्रि का समापन मंगलवार या शनिवार को हो तो उस दौरान माता रानी की सवारी मुर्गा होता है। माता रानी के आगमन से पड़ेंगे दो शुभ प्रभाव। जब माता रानी हाथी पर सवार होकर आती हैं तो इससे सभी को शुभ फल की प्राप्ति होती है। हाथी की सवारी अधिक वर्षा का संकेत है, इससे सुख और समृद्धि में बढ़ोतरी होती है। लेकिन माता रानी का प्रस्थान मुर्गा पर है तो वह लोगों के लिए कष्ट बढ़ाने वाला भी होता है। इस साल माँ दुर्गा की विदाई पर लोगों की समस्याओं के में बढ़ोतरी होने के संकेत हैं।
लेकिन माता अपने भक्तों पे हमेशा अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखती हैं, हमेशा उनका कल्याण करती हैं। माँ शेरावाली सबकी रक्षा करे और सबका कल्याण करे। शारदीय नवरात्रि 2023 15 अक्टूबर को शारदीय नवरात्रि की घट स्थापना होगी। उस दिन घट स्थापना मुहूर्त ग्यारह बज के चवालीस मिनट से लेकर बारह बज के तीस मिनट तक है। पहले दिन माता की शैलपुत्री रूप की पूजा की जाती है। आप सभी को नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएँ। सभी के लिए नवरात्रि शुभ हो। माता सबका कल्याण करे, सबकी रक्षा करे। जय माता दी।